अगर सब के पास एक दिन में बराबर घंटे हैं, तो कुछ लोग काफी कुछ अचीव कैसे कर लेते हैं, और कुछ लोग बहुत कम अचीव कर पाते हैं, कुछ लोग बहुत अमीर और सरक्सेस्फुल हो जाते हैं, जबकि हम सब के पास दिन में 24 घंटे ही होते हैं, इसका अंसर है उन सभी चीजों को करना छोड़ दो जो आप कर सकते हो उन चीजों को करना शुरू कर दो जो आपको करना चाहिए हर चीज equally important नहीं होती जो सच में करना important है उसे करना शुरू कर दो नमश्कार दोस्तों, Entrepreneurs Guide में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम The One Thing Book समरी शेयर कर रहे हैं जिनमें सीखेंगे कि कैसे आप कम काम करके ज़ादा सक्सस हासिल कर सकते हैं आपकी One Thing क्या है और कैसे आप बाकी काम छोड़के अपने One Thing पर फोकस करेंगे अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो उसको लाइक और शेयर कीजिए तो आएए शुरू करते हैं The One Thing Book समरी ओधर कहते हैं अगर आपको Extra Ornery Results पाने हैं तो आपको अपने फोकस को Narrow करना होगा सक्सस पाने के लिए आपको ज़्यादा नहीं कम काम करना होगा लोगों की Mentality है कि Successful होने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत और ज़्यादा टाइम देना होगा लेकिन ऐसा नहीं है आपको ज़्यादा काम नहीं कम काम करने की जरूरत है आपको Life में जितना हो सके फालतू के कामों को Remove करना है उन कुछ कामों को करना होगा जो आपको सचमुस सफल बनाएंगे हम सभी को एक दिन में 24 घंटे मिलते हैं तो फिर क्यों कुछ लोग आज के काम को खतम करने के लिए आने वाले कल पर डिपेंडेंट हो जाते हैं कैसे कुछ लोग अपने सारे काम टाइम पर खतम कर लेते हैं कैसे कुछ लोग बहुत जल्दी कामियाब होकर मशूर हो गए हैं क्यों कुछ लोग बहुत समय से ट्राइ करते हुए अभी तक अपनी पहचान नहीं बना पाए हैं। The One Thing बुक में इनी समस्याओं के लिए एक framework दिया गया है, जो हमें कम समय में जादा काम खतम करने और टाइम पर कामियाभी हासिल करने में मदद करता है। What is The One Thing? One Thing का मतलब है एक काम या एक चीज को करने के लिए अपना सारा टाइम और एनरजी लगाना। अभी के लिए बाकी सारे दूसरे कामों को भूल जाना। ऐसा काम जो आपके लिए सबसे ज़ादा जरूरी है, जो सबसे ज़ादा मैटर करता है, ऐसा काम जो आपके लाइफ परपस को पूरा करता है। For example, आप महान प्लेयर सचिन तेंदुलगर को सिर्फ क्रिकेट की वज़े से जानते हैं। उन्होंने अपना ज़ादा से ज़ादा टाइम और एनरजी खुद को क्रिकेट में बहतर बनाने के लिए यूज किया है। फिर वहें क्रिकेट के साथ साथ कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग, रियल स्टेक के एक्सपर्ट बनने की कोशिश करतें, तो वहें इन तीनों में से किसी एक चीज के भी एक्सपर्ट नहीं बन पातें। इतने एक्सपर्ट नहीं बन पाते कि उन्हें भारत रतन के अवोर्ड से सम्मानित किया जा सके। आपका मन भी जादतर लोगों की तरह एक से जादा चीजे करने या बनने के लिए कहता होगा। जैसे कभी आपका मन करता होगा डॉक्टर बनने का, कभी क्रिकेटर बनने का, कभी इंजिनियर बनने का करता होगा। अब खुद से साफ साफ पूछिए आप जिन्दगे में क्या बनना चाते हैं, आपका लाइफ परपस क्या है। अगर आप एक रास्ते से दूसरे रास्ते को बदलते रहेंगे तो आप कहीं नहीं पहुंच पाएंगे जहाँ पर आप हैं उसी के आसपास गूमते रहेंगे आज आपके लिए one thing क्या है इसका पता लगाने के लिए आप 80-20 प्रिंसिपल का इस्तमाल कर सकते हैं 80-20 प्रिंसिपल कहता है हमारे 20% काम हमें 80% result देते हैं वहीं हमारे 80% काम हमें सिर्फ 20% ही result देते हैं तो आज आप जितने भी काम करने वाले हैं उनमें कौन से ऐसे 20% काम हैं जिनसे आपको 80% result मिल सकता है ऐसा तब तब करते रहे जब तक आपके पास एक काम बग जाए आज की यह वन थिंग आपको भविशे की वन थिंग जाने में मदद करेगी वह हम डॉमिनो अफेक्ट की मदद से समझ सकते हैं The Domino Effect एक सिंगल डॉमिनो अपने से 50% बड़े डॉमिनो को गिराने की कैपेसिटी रखता है अगर हम एक सिर्फ दो इंच की डॉमिनो को ले फिर अगला डॉमिनो 50% बढ़ा यानि की 3 इंच का हो फिर ऐसा करते करते पूरे 57 डॉमिनो को खड़ा कर दे तो 23 डॉमिनो आइफल टावर से भी बड़ा होगा 31 डॉमिनो माउंट एवरिट से 3000 फीट बड़ा होगा 57 डॉमिनो अर्थ से मून तक की डिस्टेंस जितना बड़ा होगा मजे की बात तो यह है कि पहले सिर्फ 2 इंच के डॉमिनो को गिरा कर हम बागी सारे डॉमिनो उसको असाने से गिरा सकते है जिसको हमारे लिए खुद से गिराना impossible होता है तो आप अपनी लाइफ में भी डॉमिनो इफेक्ट लाओ एक सही काम करो फिर थोड़ा बड़ा काम करो ऐसा करते रहो जिन लोगों के पास deep knowledge होती है उन्होंने time के साथ ये सीखी होती है जिनके पास अच्छी skills होती है वो time के साथ develop होती है जिनके पास काफी पैसा है वो time के साथ जमा किया होता है इसका मतलब है कि success एकदम नहीं बलकि time के साथ sequentially built होती है 6 lies between you and success कुछ आधी अधूरी जानकारी रखने वाले गुरू और सलाकारों ने हमारे दिमाग में 6 जूट भर रखी हैं जिनको हम सभी सच मानते हैं सक्सेस्फुल होने के लिए उन रास्तों पर चलते हैं लेकिन हकिकत यह है कि इनी 6 जूट की वज़े से आप काम्याब नहीं हो पा रहे हैं First, Everything matters equally जब सारे काम urgent और important दिखाई देने लगते हैं तब हमें लगता है कि सब कुछ equally matter करता है जब सारे काम urgent और important दिखाई देने लगते हैं तब हम सोचते हैं सब कुछ वराबर माइने रखता है लेकिन ऐसा नहीं होता है हर एक urgent काम important नहीं होता एक distraction होता है दूसरी बात सारे काम जरूरी नहीं होते कुछ काम ऐसे होते हैं जिने सबसे पहले करना पड़ता है और कुछ ऐसे जिने करना तो है लेकिन उन्हें अभी करने की जरूरत नहीं है अगर हम वह काम सबसे पहले कर लेंगे जिसकी जरूरत अभी नहीं है तो हमारे पास टाइम नहीं बचेगा उस काम को करने के लिए जिनकी जरूरत अभी है इसको हम ऐसे समझ सकते हैं For example, आप एक ओथर हैं आपको एक बुक लिखनी है आपने अभी तक बुक का एक पेज भी नहीं लिखा और आप सोचने लगते हैं कि बुक का कवर कैसा होगा कौन से पब्लिशर से पब्लिश करवाना है बुक का प्राइस क्या होना चाहिए इन सब के बारे में सोचकर आप अपना टाइम खराब कर रहे हैं यह सारी चीजे अभी जरूरी नहीं है अभी जरूरी है बुक का पहला पेज लिखना फिर दूसरा और फिर तीसरा इस तरह पहले पूरी बुक को कंप्लीट करना जरूरी है इसके बाद आप प्राइस, पब्लिशर और कवर के बारे में सोच सकते हैं सभी कामों में से कौन सा काम सबसे ज़ादा जरूरी है यह जानने के लिए 80-20 प्रिंसिपल को यूज कीजिए सेकिंड, मल्टी टास्किंग ओधर कहते हैं मल्टी टास्किंग एक जूट है जो अच्छा नहीं है नहीं इसके हमें जरूरत है प्रूफ करने के लिए एक प्रैक्टिकल करते हैं इससे पता लग जाएगा कि मल्टी टास्किंग हमारे लिए कितना बुरा है अगर मैं इंग्लिश अल्फवेट A, B, C, D, E तक पढ़ती हूँ तो मुझे 1.04 सेकंड लगते हैं लेकिन अगर मैं इन दोनों लाइन्स को एक साथ पढ़ने की कोशिश करते हूँ जैसे A, 1, B, 2, C, 3, D, 4, E, 5 तब मुझे 6.48 सेकंड लगते हैं अलग-अलग पढ़ने पर सिर्फ 2.16 सेकंड का समय लगता है लेकिन एक साथ पढ़ने पर 6.48 सेकंड का समय लगता है ऐसा क्यों? यह जादा टाइम किस चीज में जा रहा है? जब मैं A पढ़ने के बाद दूसरी लाइन का 1 पढ़ती हूँ तब मुझे स्विच होने में टाइम लगता है और फिर से एक काउंट करने के बाद वापस पहली लाइन पर जाते हूँ तो यह सोचने में टाइम लग जाता है कि मैंने इंगलिश अल्फाबेट की लाइन में किस लेटर पर छोड़ी थी ऐसे मल्टि टास्किंग में मुझे तीन गुना जादा समय लगता है तो शायद अब समझ में आ गया होगा कि मल्टि टास्किंग क्यों बुरी है हम मल्टि टास्किंग किस लिए करते हैं हमें लगता है कि हम समय से पहले अपना काम खतम कर लेंगी लेकिन होता उसका उल्टा है हम दोनों काम एक साथ करने के चक्कर में जादा टाइम ले लेते हैं फिर काम भी ठीक से नहीं हो पाता जिससे होता है यह है कि बीते कल का काम भी अर्जन बनकर आ जाता है जिससे हमारे आज के काम भी रुख जाते हैं थर्ड, Believe in Self-Discipline ओथर कहते हैं कि success के लिए discipline होना जरूरी है तो यह काफी हद तक गलत है Discipline तब तक ही important है जब तक आपकी habit डवलप न हो जाए एक बार आपकी habit डवलप हो गई तो बाकी काम खुद बखुद हो जाता है Discipline रहने का मतलब है आपको खुद को specific way में act करने के लिए force करते हो For example, smoker को smoking के लिए महनत नहीं करने पड़ती उसकी habit खुद बखुद ऐसा करवा लेती है तो एक habit को डवलप करो क्योंकि जब एक मुश्किल काम habit बन जाएगी तो habit उस काम को easy बना देगी Successful होने के बाब Successful होने के लिए discipline life होना सबसे ज़ादा ज़रूरी है आप कम discipline होते हुए भी successful हो सकते हैं क्योंकि काम्याबी सही काम को सही तरीके से करने से मिलती है नहीं कि सारे काम सही करके जिन्दगी में उतना disciplined होना काफी है जितने से आप अपनी one thing पर काम कर सको Follow the steps First, हमेशा discipline में मत रहो Powerful habits को बनाने के लिए discipline में रहो Second, एक बार में अपनी एक habit को बनाओ हम human beings, super humans नहीं है इसलिए जो है वो जादा के चकर में कही आदा नहीं हो जाए इसलिए अच्छा होगा एक बार में एक habit को ड्वलप करो Third, habits को sufficient time दो New habits को कम से कम 66 days दो फिर उसके पाल आप उसे और time दे कर और strong बना सकते हो या फिर अपना time किसी नई habit को ड्वलप करने में लगा सकते हो Fourth, willpower is always on call इंसान में हमेशा willpower होना जरूरी है यह भी एक जूट है फोन की बैटरी की तरह इंसान की बोडी पावर और willpower भी यूज होने के बाद खतम हो जाती है जैसे फोन की बैटरी कंद हो जाने के बाद हम फिर से रिचार्ज करते हैं उसी तरह रिलेक्स करके हम अपनी एनरजी वापस ला सकते हैं ताके हम फिर से काम कर सकें हम जब सोकर उठते हैं तो हमारी बोडी पावर और willpower पूरी तरह से चार्ज हो जाती है फिर ये धीरे धीरे कम होती चली जाती है इसलिए हमको अपनी जरूरी काम सुबह के समय ही कर लेने चाहिए एक बार जरूरी काम खतम हो जाएं तो हम टेंशन फ्री हो जाते हैं जिंदगी में बैलेंस बना कर रखना चाहिए सभी चीजों को पराबर टाइम देना चाहिए यह भी गलत और जूट है तीन बच्चों के साथ फुल टाइम जो और खुद का बिजनस स्टार्ट करने के सपने के साथ आप बैलेंस भरी लाइफ नहीं जी सकते यह बहुत मुश्किल है कभी कभी हम अपना पूरा टाइम अपनी फैमिली को दे देते हैं क्योंकि हमारे पास उस समय कोई जरूरी काम नहीं होता जब हमारे पास काम ज़ादा भड़ जाता है तब हमें उस ज़ादा टाइम अपने काम को ही देना होता है ओथर कहते हैं कि आप अपना ज़ादा से ज़ादा टाइम अपनी वन तिंग यानि अपने में गोल को दीजिए आपका जादा टाइम वही जाना चाहिए जहां से आपको बड़े रिजल्ट्स मिल सकते हैं बड़ा सोचना बुरा होता है इंसान को उतने ही पैर फैलाने चाहिए जितनी उसकी चादर होती है यह भी जूट है बड़ा सोचना बहुत अच्छी बात होती है क्योंकि काम्याभी हासिल करने के लिए हमें काम करने पड़ते हैं एक्षन लेने होते हैं एक्षन लेने के लिए हमें सोचने की जरूरत पड़ती है अगर आप छोटा सोचेंगे तो एक्षन भी छोटे लेंगे और आपको रिजल्ट भी छोटे ही मिलेंगे तब फोकसिंग क्वेशन हमें से जादातर लोग यह नहीं जानते होंगे कि उनका लाइफ परपस क्या है वे अपनी जिन्दगी में क्या हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं जिस किसी ने भी एक साधारन जिन्दगी से ऊपर एक एक्स्ट्रा ओर्डनरी जिन्दगी जीने का सप अरी का है फोकसिंग क्वेशन जो हमें अपने आप से पूछते रहना है वह क्वेशन है वह कौन सी चीज है जिसको मैं कर सकता हूँ जिसको करने के बाद मेरे दूसरे काम करना असान हो जाएगा या फिर उनको करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आप एक एक्जाम्पल से समझते हैं कि हम इस question को अपनी life में कैसे apply कर सकते हैं अपनी life के सभी areas जैसे career, finance, learning, relationship, health, happiness इन सभी areas में एक ऐसी चीज जूने जिससे आपके बागी दूसरे काम करना असान हो जाए या फिर उनको करने की जरूरत ही ना पड़े live with purpose and priority आपके जिन्दगी का goal आपका सबसे बड़ा margin होता है जो आपको भटकने नहीं देता सही रास्ता दिखाता है जब आपको अपना purpose पता चल जाएगा तब आपको यह भी पता चल जाएगा आप अपनी जिन्दगी में क्या चाहते हैं आपके लिए क्या important है आप जिन् set करने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको अपने मकसद को पूरा करने के लिए आज, कल, अगले हफते, अगले महीने, अगले साल क्या करना चाहेगे सबसे आखरी में आपके पास right now goal का question आएगा कौन सी एक चीज है जिसको मैं अभी कर सकता हूं अपने goal को हासिल करने के लिए the four thieves of productivity, यह productivity से संबंदित चार चोर हैं जो आपका समय चुरा लेते हैं, अपने goal को प्राप्त करने के लिए इनसे आपको हर हाल में दूरी बना कर रखनी है फर्स्ट, inability to say no, वह काम या वह लोग जिनको आप किसी न किसी वज़े से ना नहीं कह पाते कभी ना कभी ऐसा भी होता है, हम अपना कोई important काम कर रहे होते हैं, कोई urgent काम बिन बुलाए महमान की तरह आ जाता है या फिर हमें कोई काम बता देता है, हम उसको ना नहीं कह पाते author कहते हैं, कि अपनी जिम्मेदारी सिर्फ एक काम को हा करने की है, वह काम है अपनी one thing अपनी one thing को हा कहिए, बाकि सभी कामों को ना कह दीजिए, जब तक आपकी one thing पूरी ना हो जाए जैसा कि अभी आपको बताया, अपनी one thing के अलावा दूसरे सभी कामों को ना कहिए, जो ज़रूरी नहीं है उनको ना बोलने के बाद, आपकी जिन्दगी में थोड़ी सी गड़बड़ी आ जाएगी, डिस बैलन्स हो जाएगी लेकिन आपको इससे डरना नहीं है, इसके साथ comfortable होना है, इसके साथ जीने की आदट डालनी है, क्योंकि जो भी हो वह काम ज़रूरी नहीं थे वह काम urgent और important दिख रहे थे, लेकिन वह नहीं थे, उनसे हुई गड़बड़ी आजकल तक ही matter करेगी लेकिन आप अपनी one thing पर काम छोड़ कर, किसी दूसरे काम पर लग जाएंगे, तो यह life time तक आपको effect करेगा थर्ड, poor health habits, बुरी आदते, जो आपकी स्वास्ते को खराब करते हैं आपके पास चाहें बंदूख हो, तलवार हो, चाकू हो, अगर आपकी हालत अच्छी नहीं है, यानि health अच्छी नहीं है, तो एक unarmed इंसान भी आपको हराकर चला जाएगा अगर आपकी health खराब ही रहेगी, तो आपका पैसा और समय बिमारियों से लड़ने में ही चला जाएगा आपको अपने मकसद पर काम करने का मुका नहीं मिलेगा इसलिए अच्छा खाना खाईए, अच्छे नीद लीजिए, exercise कीजिए, meditation कीजिए, वह हर काम कीजिए, जो आपको healthy बनाए रख सकता है एसा माहूल जो आपके गोल्स के लिए बादा बन रहा है, ऐसे माहूल से दूर रहे मेरे साथ भी कभी-कभी ऐसा होता है, जब मैं वीडियोज बना रही होती हूँ, तो आस पडोस में जादा शोर होने लगता है कभी सर भारी होने लगता है, कभी घर के पच्चे ही शांत नहीं बैठते, जिसके कारण कुछ घंटे का काम कई घंटों तक करना पड़ता है नहीं करता, तो ऐसे माहोल को चेंज कीजिए, इसमें बदलाव लाइए, ताकि आप अपना काम समय पर और अच्छे से खतम कर सके दोस्तों, अगर आप पूरी किताब पढ़ना चाते हैं, तो Amazon से मंगवा सकते हैं लेंग डिस्क्रिप्शन में दी गई है, और आपकी one thing क्या है, जिस पे आप फॉकस करना चाते हैं, नेची कमेंट में ज़रूर पता है थैंक यू थैंक यू गाइस, उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपने अब तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इमेरिटली चानल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को इमेरिटली लाइक और कमेंट भी कर दें, जल्दी मिलेंगे और भी बैसर वीड झाल